Welcome to Expert Steno Academy. Expert Steno Academy में आप सभी का बहुत स्वागत है। लास्ट क्लास में हमने बात की थी ग्रामोलॉग और फ्रेजोग्राफी के बारे में। आज इस क्लास में हम एक नए कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे जो है alternative forms and intervening vowels in initial hook R and L. ये कुछ रूल्स मैंने पहले से लिख के रखे हैं, तो बात करते हैं फर्स्ट रूल के बारे में। इसमें मैं एक एक लाइन पढ़ूंगा और आपको साथ मीनिंग बताऊंगा। Strokes from left and right side ether V R F L V L can be written to provide alternative forms. पहले इस लाइन को देखिए। इस लाइन का मतलब है कि जो ether V R F L V L इस तरह के स्ट्रोक्स हैं, हम इनको दोनों तरफ से लिख सकते हैं, लेफ्ट तरफ से भी लिख सकते हैं और राइट तरफ से भी लिख सकते हैं। जैसे आपको मैंने बताया था ना कि इथ हम लेफ्ट में लिखते थे, तो इस रूल का मतलब है कि हम जो इस तरह के स्ट्रोक हैं ether V R F L V L, ये दोनों तरफ से लिख सकते हैं। आगे बात करते हैं। Left form is written for ethel when standing alone और वोवल प्रोसीड। एग्जाम्पल मैंने दो लिए हैं, इथर का और इथर का। इस लाइन का मतलब है कि लेफ्ट फॉर्म तब लिखी जाती है इथ के लिए जब वो अकेला स्टैंड कर रहा हो या और वोवल प्रोसीड्स, या उससे पहले कोई वोवल आ रहा हो यानी मात्रा आ रही हो। जैसे मैंने एग्जांपल लिया इथर का, इथर में हम खेल अकेला इथर लिख रहे हैं तो हम लेफ्ट वाला यूज कर सकते हैं। सेकंड एग्जांपल मैंने लिया है इथर का, इथर में इससे पहले वोवल आ रहा है तो हम लेफ्ट वाला लिख सकते हैं। But right form is used when vowel follows और पर्पस ऑफ कॉर्नर्स। राइट तरफ से हम तब लिख सकते हैं या उसके बाद कोई वोवल आए और for the purpose of corners. इस लाइन का मतलब है कि उसमें प्रॉपर कॉर्नर्स बनने चाहिए। जैसे मैंने थर्मल में बना के दिखाई, ये कॉर्नर्स बन रहे हैं ना, इससे इजिली हम स्टेनो पढ़ सकते हैं, हमें मुश्किल नहीं होती। और for the purpose of corners. मैंने एग्जाम्पल चार लिए हैं ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए। जैसे मैंने थ्री का एग्जाम्पल लिया, थ्री में इत के बाद वोवल आ रहा है यानी मात्रा आ रही है, तो हम राइट तरफ में लिखेंगे। सेकंड एग्जाम्पल मैंने लिया है वर्बल का। वर्बल में भी वही रूल यूज हो रहा है कि इसमें आ, मात्रा आ रही है ना, वोवल आ रहा है, तो हमने राइट साइड वाला लिखा। थर्ड मैंने लिया है थर्मल का। थर्मल में भी इत के बाद मात्रा आ रही है तो हमने राइट साइड वाला यूज किया। फिर मैंने लिया है लेदर का एग्जाम्पल। एल है, एल पे वोवल है, इथ है, आर है। ये स्ट्रोक में हमने इस तरह से ये बनाया है ना, क्योंकि इसमें इथ के बाद वोवल आ रहा है यानी मात्रा आ रही है, तो राइट साइड में लिखा है।
बेसिकली इस रूल का मतलब यही है कि जो इस तरह के स्ट्रोक्स है ना, इथर, V R, F L, V L, ये दोनों तरफ से लिखे जाते हैं, लेफ्ट तरफ से भी और राइट तरफ से भी। लेफ्ट तरफ का मैंने आपको बता दिया कब लिखा जाएगा और राइट तरफ का भी बता दिया। कॉर्नर्स भी बहुत जरूरी है। कॉर्नर्स जैसे ये थर्मल में बन रहे हैं ना, ये भी देखे जाते हैं ताकि, क्योंकि इजिली पढ़ी जाए, ताकि किसी को मुश्किल ना हो। अगर हम स्टेनो लिखते हैं तो हमारी स्टेनो पढ़ने में किसी को मुश्किल ना हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट के बारे में। Intervening vowels in initial hook R and L. Where necessary, a dot vowel between a stroke and initial hook may be indicated by a small circle. इस लाइन का मतलब है कि जब जरूरी हो a dot vowel between a stroke and initial hook, जब हम इस तरह के स्ट्रोक्स लिखें जिसमें हुक आए, जैसे मैंने इसमें बना के दिखाया ना, जैसे बार्ली में हुक आ रहा है बी के साथ, इसमें जो हुक वाले स्ट्रोक्स होते हैं उसमें a vowel between a stroke and initial hook, यानी स्ट्रोक और initial hook may be indicated by a small circle. जब फर्स्ट प्लेस वाली जो वोवल आएगी, चाहे वो पा वाली हो चाहे दैट वाली हो, जब इस तरह के स्ट्रोक्स हो जिसमें स्ट्रोक के साथ हुक आ रहा हो, तो उसमें हम स्मॉल सर्कल से रिप्रेजेंट करेंगे। पहले मैंने आपको बताया था ना कि डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। जब इस तरह के स्ट्रोक्स आए हुक वाले, जैसे बार्ली में बी है साथ बी के साथ आर का हुक है, इसमें अगर फर्स्ट प्लेस वाली वोवल आए, चाहे वो पा वाली हो चाहे वो दैट वाली हो, उसमें हुक वाले स्ट्रोक्स में हम इंडिकेट करेंगे स्मॉल सर्कल से, जैसे मैंने बार्ली, चैलेंज, शार्पली और नरेट में बना के भी दिखाया है। एग्जाम्पल से समझते हैं, कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा। जैसे बार्ली है, बार्ली में हुक है स्ट्रोक के साथ, इसमें फर्स्ट प्लेस वाली वोवल आ रही है यानी मात्रा आ रही है, तो इसमें हम ये स्मॉल सर्कल से इस मात्रा को रिप्रेजेंट करेंगे। ये सिर्फ हुक वाले स्ट्रोक्स के लिए है। जैसे बार्ली में बी है, आर है, साथ हमने मात्रा को इस सर्कल से रिप्रेजेंट किया, एल है और वोवल है। नेक्स्ट एग्जांपल मैंने लिया है चैलेंज का। चैलेंज में मैंने ये स्मॉल जो सर्कल लगाया है ना, ये फर्स्ट प्लेस वाली जो वोवल है उसको इंडिकेट कर रहा है। ये कंसेप्ट सिर्फ हुक वाले स्ट्रोक्स के लिए है। थर्ड एग्जांपल मैंने लिया है शार्पली का। शार्पली में भी मैंने ये जो स्मॉल सर्कल लगाया है ये फर्स्ट प्लेस वाली वोवल को इंडिकेट कर रहा है, और ये ध्यान रखिए ये सिर्फ हुक वाले स्ट्रोक्स के लिए। फिर नरेट का बनाया है, ये फर्स्ट प्लेस वाली जो वोवल है उसको इंडिकेट कर रहा है।
आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट लाइन के बारे में। A second dash vowel may be indicated by striking sign as under. इस लाइन का मतलब है जो सेकंड प्लेस वाली मात्रा होती है, चाहे वो गो वाली हो चाहे वो मच वाली हो, उसको हम हुक वाले स्ट्रोक्स में, ध्यान रखिए ये कंसेप्ट सिर्फ हुक वाले स्ट्रोक्स के लिए है, इस तरह रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे मैंने आपको तीन एग्जाम्पल बना के दिखाया है, बुर्मा का एग्जाम्पल लिया है, कोर्सली का लिया है और नलीफाई का लिया है। जैसे बुर्मा में सेकंड प्लेस वाली वोवल आ रही है मच वाली, तो इसमें हम, ये सिर्फ हुक वाले स्ट्रोक्स के लिए, इसमें हम मच वाले वोवल को इस तरह, ये छोटी सी इस तरह लाइन से काट के इंडिकेट करेंगे, ये बन गया बुर्मा। फिर मैंने सेकंड एग्जांपल लिया है कोर्सली का। जैसे कोर्सली है, इसमें गो वाली आ रही है, तो इस, ये हुक वाला स्ट्रोक है ना, तो इसमें हम इस तरह से ये छोटी सी लाइन से इंडिकेट करेंगे, बन गया कोर्सली, एस का साथ सर्कल, एल है, वोवल है। फिर मैंने एग्जांपल लिया है नलीफाई का। नलीफाई में मच वाला वोवल आ रहा है, तो ये ये सिर्फ हुक वाले स्ट्रोक्स के लिए, फिर इस तरह से ये छोटी सी लाइन से इंडिकेट किया। अब हम बात करते हैं थर्ड लाइन के बारे में। A first place dash vowel can be written as follows. इस लाइन का मतलब है कि अगर फर्स्ट प्लेस पे डैश वाला वोवल आ रहा आ रहा है तो वो कैसे लिखा जाएगा। ये मैंने कुछ एग्जांपल्स इसलिए लिख दिए थे कि आपको इन लाइनों में भी पता लग जाए कि किस तरह से अगर हम इस तरह के स्ट्रोक्स लिखेंगे तो कैसे लिखा जाए। जैसे मैंने कॉर्नर का एग्जांपल लिया है, कॉर्नर में जो dash a first place dash vowel can be written as follows. इसमें अगर हमें लिखना है कॉर्नर में तो हमें वोवल लगाना है तो इसमें सबसे आगे लगेगा। जैसे मैंने कॉर्नर में लगाया है, इसमें के है, आर है, एन है, आर है। अब इसमें जो वोवल है वो फर्स्ट प्लेस पे लगेगा इस तरह से, हुक के बिल्कुल साथ। नेक्स्ट एग्जांपल मैंने लिया है टॉलरेबल का। टॉलरेबल में अगर हमें वोवल लगाना है तो हमें हुक के साथ लगाना पड़ेगा। जैसे अगर इस रूल का मतलब है कि फर्स्ट प्लेस पे अगर जैसे आ रहा है ना, इसमें टॉलरेबल में टी है, एल है, अगर इसमें वोवल लगाना है तो ये फर्स्ट प्लेस पे लगेगा। साथ मैंने बी एल का हुक लगाया है।
अब हम बात करते हैं फोर्थ लाइन के बारे में, यानी लास्ट लाइन के बारे में। Words may be written for clear identification as follows. इस लाइन का मतलब है कि हमें जो हम वर्ड्स लिखते हैं, जैसे हम जैसे दो लिख रहे हैं, दो स्ट्रोक्स को जोड़ रहे हैं, तो उसमें हम इजीली ऐसे लिख सकते हैं, जैसे मैंने पेयर में बना के दिखाया है, पी है, आर है, मतलब क्लियर आइडेंटिफाई होना चाहिए कि हमारा हमने प्रॉपर स्ट्रोक क्या बनाया है। बेसिकली इस लाइन का मतलब ये है। जैसे अब नर्स है, एन है, आर है, एस है और इधर मैंने ये वोवल लगाया है। टर्क है, टर्क में ये मैंने इसलिए लिखा था कि थोड़ा आपको पता लग जाए कि मतलब क्लियर आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए। जैसे टर्क में बनाया है, डार्क में बनाया है। और जैसे अब हम दो स्ट्रोक्स को जोड़ रहे हैं उसमें हम सिंपल लिख सकते हैं, जैसे पेयर है, पी है, साथ वोवल लगा दिया, आर लगा दिया, डेयर है, डी है, वोवल है, आर है, शेयर हो गया, उसी तरह बोर हो गया, बी है, आर है, बी पे वोवल है, डोर है। तो आज इस क्लास में हमने इन कुछ रूल्स के बारे में सीखा कि हम आर और एल, मैंने इसमें आपको समझाया कि initial hook R and L जब लगते हैं तो इस तरह के स्ट्रोक्स दोनों तरह से लिखे जाते हैं। आई होप आपको आज की क्लास क्लियर होगी होगी। तो आज की इस क्लास में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। Thank you so much.